अगर हम बात करें आगरागी तो आपके सबसे पहले दिमाग में आता है ताजमहल और आए भी क्यों ना क्योंकि ताजमहल दुनिया का सबसे खूपसूरत अजूबा है लेकिन मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ आगरा के बहुत ही फेमस ब्रेकफास की जिससे लोग अपने दिन की शुरुआत करते हैं तो आज मैं आपको लेकर आई हूँ आगरा और आगरा में एक चीद बहुत ही ज़्यादा फेमस है जिसे बेड़ाई कहा जाता है लोग अपने दिन की शुरुआत इस बेड़ाई के नाश्टे से ही करते हैं क्या है ऐसा खास इसमें जो लोग इसे इतना ज़्यादा पसंद करते हैं तो आईए हम भी जानते हैं और आपको बताते हैं अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजेगा ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिले तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो इस टाइम हम है आगरा के देवीराम स्वीट सेन रेस्टरेरेंट पर जो पढ़ता है प्रताप पुरा चोराहा पर वैसे तो बेड़ाई आपको बहुत जगे आगरा में मिल जाएगी पर यहां की बेड़ाई सब्जी बहुत ही जगे जादा स्पेशल है मैंने सुना है बेसिकली दिल्ली में जिसे बेड़ मी पूरी या मसाला पूरी कहा जाता है वैसे raising में इसे बेड़ाई कहा जाता है बेड़ मी पूरी से थोड़ी सी क्रिस्पी होती है और इसका साइज भी थोड़ा उससे छोटा होता है बेड़ेई सबजी लेने के लिए आपको सबसे पहले काउंटर पे से टोकन लेना होगा पूर्टी रुपीज की दो प्लेट है एक प्लेट में हमें मिलती है दो बेड़ाई आणी की सब्जी और इसके ओपर थोड़ा सा ज़ी डाला वाई और दिली में मोस्ली ज़ी में डालते है बटि हां पर आगरा की स्पेशलिटी है मैं आपको तोड़ के दिखाती हुए किसनी ज्यादा किस्पी है बहुत ही ज्यादा किस्पी पूरी है इस दर्के बताते हां मिलती है एक दब मस्ट है मज़ा आगया और आदम की सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और दही के साथ तो उसका बहुत ही अलग फ्लेवर आ रहा है बेड़ेई सब्जी के साथ-साथ इनकी लस्जी भी बहुत ही ज़्यादा फेमस है इसका प्राइप रुटी रुपीस तुलर वाली लस्जी पीने का जो स्वाद है वो अलगी लस्जी बहुत स्टार्ट हो गई है तो फोड़ा सा रिफ्रेशिंग करने के लिए लिए लस्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है यह शॉप सन 1985 से है और बहुत ही ज़्यादा फेमस है आगरा में यह शॉप हफते के सातो दिन खुलती है और सोबे साड़े साथ बजे से लेकर बारा बजे तक यहाँ पे बेड़ई का नाश्टा मिलता है और उसके बाद समोसे और कचोड़ी मिलते है यहाँ की जलेबी भी मैंने सुना है काफी अच्छी होती है बट इस बार हम ट्राइ नहीं कर पाए जैसे trump किट आप ले सकते हैं और भी different-different तरीकों की इन्होंने qui ihren gift की तो वह भी आप ले सकते हैं जैसे किसी फेस्टेवल में आपको देना हो तो भी आप ले सकते हैं यहां से तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे खतम करते हैं कैसा लगा आपको मेरा वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और अगर आपका कभी आगरा आना हो तो इस शॉप पे बेड़े ही जरूर ट्राई कीजेगा आपको मज़ा आ जाएगा शॉप का एड्रेस और लोकेशन में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी वहाँ से आप उसे देख सकते हैं तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा तो मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में जिसमें मैं आपके साथ शेयर करूँगी आगरा की फेमस चार्ट तो बने रहिएगा मेरे साथ तिल देन थैंक्यू सो मच पर वाचिंग कीप स्माइलिंग